अगर आप लोग का रैंक सबसे ज़्यादा है उसके बाद भी सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जैसे कि अगर आपका रैंक सबसे ज़्यादा है, जैसे कि 1 लाख या 1 लाख से ज़्यादा है या उससे कम है, तो देखिए काउंसलिंग करने का सही तरीका होता है। अगर आप लोग काउंसलिंग को सही तरीका से कर देते हैं तो आप सभी को सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम आप सभी को स्टेप बाय स्टेप काउंसलिंग करके बताने वाले हैं। तो अगर आप लोग वैसे काउंसलिंग करते हैं तो आपको बिल्कुल 100% गारंटी के साथ आप सभी को सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। तो फाइनली आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग bihar polytechnic 2023 के स्टूडेंट हैं और 2023 में अपना एंट्रेंस एग्जाम दिए थे और रिजल्ट आ जाने के बाद काउंसलिंग में या मतलब जानना चाहते हैं कि अगर सबसे ज़्यादा रैंक है तो काउंसलिंग कैसे होगा, सरकारी polytechnic कॉलेज कैसे मिलेगा। तो इस वीडियो में हम बहुत सारे ट्रिक को बताने वाले हैं। तो अगर आप लोग इसको फॉलो करके सही से काउंसलिंग करते हैं तो आपको सरकारी polytechnic कॉलेज में बिल्कुल एडमिशन हो जाएगा। उसके साथ साथ अगर आप लोग का अधिक रैंक है और सिविल ब्रांच लेना चाहते हैं, इलेक्ट्रिकल लेना चाहते हैं, मैकेनिकल लेना चाहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स लेना चाहते हैं, कंप्यूटर साइंस लेना चाहते हैं, कोई भी ब्रांच लेना चाहते हैं और रैंक सबसे ज़्यादा है, तो आखिर काउंसलिंग करने का सही तरीका क्या होता है, अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आप सभी को मालूम लोग bihar polytechnic 2023 के स्टूडेंट हैं और एग्जाम में सबसे ज़्यादा रैंक आ गया है, उसके बाद भी सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में हम बहुत सारे ट्रिक को बताने वाले हैं।
अगर आप चल जाएगा।
तो अगर आप लोग वैसे काउंसलिंग करते हैं, मतलब सही से काउंसलिंग करते हैं bihar polytechnic का, तो आप लोग को बिल्कुल सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। उसके बाद अच्छे अच्छे ब्रांच में आप सभी लोग का एडमिशन हो जाएगा। तो देखिए काउंसलिंग को सही तरीका से क्या होता है उसको जानने के लिए सबसे पहले आप सभी को अपने मोबाइल में जो क्रोम ब्राउजर है इसको ओपन कर लेना होगा। फिर यहाँ पर सर्च करना होगा, देखिए BCECE। तो जैसे आप लोग यहाँ पर सर्च कीजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखेगा। तब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप लोग वहाँ पर क्लिक कीजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर कुछ इस प्रकार से दिखेगा। देखिए BCEC government of Bihar. तब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा, ठीक है। और जैसे आप लोग वहां पर क्लिक कर दीजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर कुछ इस प्रकार से दिखेगा। देखिए यहां पर लिखिएगा बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, उसके नीचे लिखिएगा Bihar combined entrance competitive examination board. तो हम यही समय आप सभी को बताने वाले हैं कि अगर आप लोग के सबसे ज़्यादा रैंक है, जैसे कि 1 लाख तक रैंक है या उससे ज़्यादा रैंक है या उससे कम रैंक है, उसके बाद भी सरकारी polytechnic कॉलेज में सिविल ब्रांच लेना चाहते हैं, मैकेनिकल लेना चाहते हैं, इलेक्ट्रिकल लेना चाहते हैं, तो आखिर आप सभी को कैसे काउंसलिंग करना होगा ताकि आपको सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन मिल जाए। तो इसके लिए आप सभी को क्या करना होगा, चलिए आप सभी को वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे और आप सभी की अपनी YouTube channel diploma classes पर नई है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के पास जाते रहे।
तो इस बता देते हैं
इसके साथ साथ जैसे कि आप सभी लोग को मालूम होगा, हमारे और आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes के माध्यम से bihar polytechnic के जितने सारे अपडेट होते हैं सबसे पहले और सटीक रूप से दिए जाते हैं, तो आप लोग इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आप सभी को ऐसे ही अपडेट मिलता रहे। अब चलिए आप सभी को बता दें कि काउंसलिंग करने का आखिर सही तरीका चलिए अब आप सभी को बता दें कि काउंसलिंग करने का सही तरीका क्या होता है और कौन कौन से ट्रिक को लगाना है।
तो क्या होता है।
अगर आप लोग सबसे ज़्यादा अगर आपका रैंक आ गया है उसके बाद भी सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो देखिए काउंसलिंग करने से पहले सबसे पहले आप सभी को कट ऑफ का PDF देखना होगा। कट ऑफ के PDF में आप सभी को लिखा होता है कि कौन सा polytechnic कॉलेज में कौन सा ब्रांच कितने रैंक तक मिल जाता है। जैसे कि आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे बताया गया है अगर आप लोग BKNS Gopalganj यहाँ से मैकेनिकल ब्रांच से एडमिशन लेना चाहते हैं और आपका अगर DQ category है यानी दिव्यांग कोटा, तो अगर आपका रैंक 19,476 से लेकर के 67,386 तक है तो आपका बिल्कुल एडमिशन हो जाएगा। अगर आप लोग यहाँ पे EWS category के अंदर आते हैं और जो आप लोग का रैंक है EWS rank है 13,059 है और उसके बाद 14,878 तक है तो आपका बिल्कुल यहाँ पर एडमिशन हो जाएगा। ये सिर्फ है BKNS Gopalganj के लिए। आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर जितने सारे कैटेगरी है सभी कैटेगरी का यहाँ पर दिया गया है सिर्फ मैकेनिकल ब्रांच में। और उसी प्रकार से आप सभी को थोड़ा थोड़ा आप सभी को स्क्रॉल करना होगा। जैसे आप लोग स्क्रॉल कीजिएगा तब आप सभी को यहाँ पर दिखेगा GP Araria. अगर आप लोग यहाँ पर मैकेनिकल ब्रांच से एडमिशन लेना चाहते हैं तो आखिर आपको कौन से कैटेगरी में कितना रैंक होना चाहिए आप सभी लोग इधर देख सकते हैं। ठीक है, अब आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना होगा। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं GP Banka, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे मैकेनिकल, तो आप लोग ऊपर में देख पा रहे होंगे यहाँ पर सिर्फ मैकेनिकल मैकेनिकल है। ठीक है, अब चलिए आप सभी को बता दें जो इलेक्ट्रिकल है, सिविल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, ये सब ब्रांच आखिर कितने कितने रैंक पर मिलेगा। तो आप सभी को इस PDF को थोड़ा थोड़ा स्क्रॉल करना होगा और जैसे आप लोग स्क्रॉल कीजिएगा तब आप सभी को मालूम चलेगा कि आप लोग का कौन से polytechnic कॉलेज में कौन सा ब्रांच मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद है BKNS Gopalganj में इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच, और इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में आप सभी का एडमिशन लेना है तो कौन से कैटेगरी के लिए कितना रैंक होना चाहिए यहाँ पे आप सभी को डिटेल रूप में बताया गया है। अब आपको थोड़ा सा और स्क्रॉल करना होगा तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे जीपी औरंगाबाद, यहाँ पर कितना रैंक होना चाहिए, जीपी बांका, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए कितना रैंक होना चाहिए। ऐसे आप लोग को थोड़ा थोड़ा स्क्रॉल कर देना है, ठीक है। और जैसे आप लोग स्क्रॉल कीजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन पे ये सब दिखता रहेगा। तो काउंसलिंग करने का पहला ट्रिक क्या है कि सबसे पहले आप सभी को कट ऑफ देख लेना होगा। अब चलिए आप सभी को बता दें कि दूसरा ट्रिक क्या है। अगर आप लोग इस प्रकार से काउंसलिंग कराते हैं और आपका रैंक सबसे ज़्यादा है, जैसे कि 1 लाख ही, 1 लाख से कम है या 1 लाख से ज़्यादा है, उसके बाद भी आप सभी लोग सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोग को यही सब बातों को फॉलो करना होगा, तब काउंसलिंग करना होगा। तो ये तो हो गया पहली बात। अब चलिए आप सभी को बता दें कि दूसरा ट्रिक क्या आप सभी को कि आप लोग जो पहला ट्रिक है उसको देख लिए होंगे।
तो उम्मीद है कि आप
अब आप सभी को दूसरा ट्रिक को अपनाना है। उसको अपनाने के लिए सबसे पहले आप सभी को मालूम होना चाहिए कि बिहार में कितने सारे सरकारी polytechnic कॉलेज है। तो उसको जानने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, सीट मैट्रिक्स ऑफ DCCP 2023। तो आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करके आप सभी को देख लेना है कि बिहार में टोटली सरकारी polytechnic कॉलेज कितना है। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो आप लोग इस PDF के माध्यम से देख सकते हैं कि कितने टोटल सरकारी polytechnic कॉलेज है, ठीक है। तो चलिए आप सभी को हम बता देते हैं। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि टोटली सरकारी polytechnic कॉलेज कितना है, तो 46 है। 2022 तक 44 सरकारी polytechnic कॉलेज था, लेकिन अब हो गया 46, जिसमें से 44 ऐसे सरकारी polytechnic कॉलेज जहां पर गर्ल प्लस बॉय यानी लड़का और लड़की दोनों का एडमिशन होता है। लेकिन दो ऐसे सरकारी polytechnic है जहां पर सिर्फ लड़की लोग का एडमिशन होता है। तो आप लोग बोलिएगा सर वो कौन कौन सा polytechnic कॉलेज है। तो देखिए एक polytechnic कॉलेज है GWP Patna और GWP Muzaffarpur, यहाँ पे सिर्फ लड़की लोग का एडमिशन होता है। और यहाँ दोनों कॉलेज को मिला करके टोटल सीटों की संख्या लगभग में 1000 है। तो अगर आप लोग लड़की लोग हैं तो आप लोग का बिल्कुल एडमिशन हो जाता है, चाहे आप करें कितना भी क्यों ना हो। तो ये हो गया। अब चलिए आप सभी को बता दें कि दूसरा ट्रिक क्या है काउंसलिंग करने का। देखिए अगर आप लोग का 20,000 से ज़्यादा रैंक है तो आपको क्या करना होगा। अगर आपका 20,000 से कम रैंक है तो आप लोग कैसे भी काउंसलिंग करते हैं तो आपको सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। अगर 20,000 से ज़्यादा रैंक आ गया है तो आप सभी को क्या करना होगा। देखिए ये जो मतलब आप लोग PDF देख पा रहे होंगे तो इसमें टॉप polytechnic कॉलेज से लेकर के लो polytechnic कॉलेज तक इसमें लाइन वाइज दिया गया है। यानी बिहार का टॉप polytechnic कॉलेज है पटना 13, सेकेंड पे है पटना 7, थर्ड पे है GP Muzaffarpur, third पे आप लोग देख लिए, फोर्थ पे आप लोग देख लिए, इसी प्रकार से। तो अगर आपका रैंक सबसे ज़्यादा है तो आप सभी को क्या करना होगा, नीचे से काउंसलिंग को करवाना होगा। यानी जो सबसे नीचे है आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, आप सभी को यहाँ से सरकारी polytechnic कॉलेज का नाम देना होगा जीपी भोजपुर से। अगर आप लोग जीपी भोजपुर से लेकर के पटना तक काउंसलिंग अपना मतलब करवाते हैं मतलब, तो आप सभी का कितना भी रैंक क्यों ना हो, आप सभी को सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। पहला ट्रिक क्या था कि आप सभी को सबसे पहले कट ऑफ देखना है। दूसरा कि आपको 1 से लेकर के 44 तक नहीं, polytechnic नंबर 44 से लेकर के polytechnic नंबर 1 तक आप सभी को सरकारी polytechnic कॉलेज में काउंसलिंग करवाना है। और आपका रैंक अच्छा हो या ख़राब हो, आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम सरकारी polytechnic कॉलेज को चूज करना है। ये नहीं कि बस हम अपने डिस्ट्रिक्ट वाला कर दिए, 2 polytechnic कर दिए, 3 polytechnic कर दिए, ऐसा आप सभी को नहीं करना है। आप लोग को मैक्सिमम से मैक्सिमम सरकारी polytechnic कॉलेज को चूज करना है। अब चलिए आप सभी को दिखा दें कि काउंसलिंग करने का फाइनल तरीका क्या होता है। मतलब तीसरा आप सभी को बता दें कि काउंसलिंग करने का फाइनल प्रोसेस क्या है, यानी उसका सही तरीका क्या होता है।
अब चलिए स्टेप क्या हो।
आपको जो भी ब्रांच लेना होगा तो जितने सारे सरकारी polytechnic कॉलेज है सभी सरकारी polytechnic कॉलेज में सिर्फ वही ब्रांच को डालना होगा शुरू से लेकर के अंत तक। फिर सेकंड मतलब बार में जो दूसरे ब्रांच होगा उसको डालना होगा, फिर तीसरा को डालना होगा। जैसे कि हमको मोतिहारी में CS चाहिए, फिर जितने सारे polytechnic कॉलेज है सभी में CS fill कर देना है। उसके बाद जितने सारे सरकारी polytechnic कॉलेज है सभी में इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल फिल कर देना है। सबसे पहले आप सभी को देखना होगा कि आपको कौन सा polytechnic कॉलेज में कौन सा ब्रांच चाहिए। तो जो आपको polytechnic कॉलेज चाहिए उसको आप सभी को फर्स्ट पर रखना है, उसके बाद उसमें ब्रांच को फिलअप कर देना है, ठीक है। उसके बाद जितने सारे सरकारी polytechnic कॉलेज है सभी में वही ब्रांच को ऐड करना है। आप लोग क्या करते हैं, देखिए आप लोग गलती कहाँ कर देते हैं। जैसे कि किसी को चाहिए वैशाली में चाहिए CS, तो वहाँ पर डाल देगा CS, फिर डाल देगा सिविल, फिर डालेगा इलेक्ट्रिकल, फिर डालेगा मैकेनिकल। ये रॉन्ग प्रोसेस है। सही तरीका क्या है, जितने सारे polytechnic कॉलेज है सभी में एक ही ब्रांच को डालना है। उसके बाद जितना सारे polytechnic कॉलेज है उसमें दूसरा ब्रांच डालना है, उसके बाद तीसरा ब्रांच डालना है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि हमें काउंसलिंग किए हैं, एकदम इस मतलब एकदम सही तरीका यही है। जितने सारे polytechnic कॉलेज है सभी में एक ही ब्रांच डालना होगा, उसके बाद जो ब्रांच है वो मतलब दूसरा ब्रांच डालना होगा। तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि पहले मतलब CS था, उसके बाद जितने सारे polytechnic कॉलेज है सभी में इलेक्ट्रिकल है, ठीक है। उसके बाद जितने सारे polytechnic कॉलेज है सभी में सिविल है, ठीक है। उसके बाद जितने सारे polytechnic कॉलेज है सभी में मैकेनिकल है, ठीक है। तो बस यही उसका सही तरीका है। उसके बाद जितने सारे polytechnic कॉलेज है सभी में इलेक्ट्रॉनिक्स है। उसके नीचे आप लोग देख पा रहे होंगे मतलब एक काउंसलिंग का तरीका कंप्लीट हो गया। अगर आप लोग इस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप अपना काउंसलिंग को करते हैं और आपका रैंक कितना भी अधिक क्यों ना हो तो आपको सरकारी polytechnic कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। और जो कट ऑफ का PDF उसको अगर आप लोग लेना चाहते होंगे तो आप लोग इंस्टाग्राम पर मैसेज कीजिएगा। इंस्टाग्राम ID है diploma classes 1, जिसका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। और कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.